नमस्कार, ThePrint में आपका स्वागत है। क्या BJP चाहेगी कि Arvind Kejriwal जेल से बाहर आ जाए? राहुल गांधी का वायनाड सीट की जगह रायबरेली सीट को अपने पास रखने के पीछे की कहानी क्या है और मीडिया द्वारा उड़ीसा चुनावों को गलत पढ़े जाने के पीछे का कारण क्या है? पिछले हफ्ते आपने हमें ऐसे ही ढेर सारे सवाल भेजे और आज के इस एपिसोड में हम आपके ऐसे ही कई सारे सवालों के जवाब देंगे HeadlinesKePeechay डीके के साथ। मैं अपूर्वा मंधानी और मेरे साथ हैं हमारे पॉलिटिकल एडिटर DK Singh. स्वागत है आपका डीके।
Thank you.
चलिए डीके, सवालों से शुरुआत करते हैं।
हम्म।
पहला सवाल है कार्तिक पराशर का, हमारे मेंबर हैं। इस बार हमें कई सारे मेंबर्स के सवाल आए हैं। वो पूछ रहे हैं कि आपको लगता है कि BJP चाहेगी कि Arvind Kejriwal जेल से बाहर आए, क्योंकि उनकी पार्टी जहां भी लड़ती है वे Congress के वोट शेयर को काटती है। हरियाणा चुनाव नजदीक आने के साथ जेजेपी और आप निश्चित रूप से Congress की रिसर्जेंस को धीमा कर सकते हैं।
देखिए, मेरी इसमें अ, अलग राय है। मुझे लगता नहीं है कि BJP चाहेगी।
हम्म।
जहाँ तक पहले मैं हरियाणा से शुरू करूँ तो हरियाणा में अ, देखिए आपको ऐसा कोई फोर्स है नहीं।
जी।
इस बार भी जो कुरुक्षेत्र से उनको टिकट, अ, कुरुक्षेत्र से आपके जो कैंडिडेट लड़े वो Congress के अलायंस के पार्ट थे और जो भी वोट मिला पाँच लाख कुछ, कुछ उससे कुछ ज़्यादा वोट मिले आपके कैंडिडेट को, वो मोस्टली Congress के वोटर्स हैं।
हम्म।
तो ऐसा नहीं कि आप अलग से लड़ेंगे तो आप कुछ, कुछ नया कुछ वहाँ कर पाएगी। दूसरी बात है, अगर हरियाणा के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो याद होगा एक बार, अ, Kejriwal गए थे हरियाणा, उन्होंने अपने आप को बनिया कहा था कि मैं बनिया हूँ, मुझे समझ, ट्रेडर्स में मुझे उनकी समझ आती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
वो BJP वोटर्स हैं।
हम्म।
तो अगर आप जाके अगर हरियाणा में लड़ती भी है तो ऐसा कोई बड़ा सा प्रेजेंस तो पूरे स्टेट में है नहीं उनका।
जी।
जो छोटा मोटा काटेंगे, अगर कहीं बनिया वाला फिर से इन्होंने पॉलिटिक्स खेला तो वो BJP के वोट ही काटेंगे।
हम्म।
तो इसलिए उनका ये कि अगर बाहर आएंगे तो Congress का नुकसान होगा, उससे मैं, आ, उनसे मैं एग्री नहीं करता। दूसरा, जहाँ दिल्ली की बात है, दिल्ली में भी देखिए Congress के वोटर्स कौन है, मतलब बी-, आपके वोटर्स कौन है, सारे Congress वाले हैं। तो BJP के लिए अच्छा है कि Congress अगर कुछ अच्छा कर गई तो आपके वोट्स काटेंगे, क्योंकि BJP का अलग वोट बैंक है और Congress जो वोट काटेगी वो आम आदमी पार्टी का ज़्यादा काटेगी।
हम्म।
तो इन सारे चीज़ों को अब देखें तो उसमें Arvind Kejriwal के बाहर आने से कोई BJP को मदद नहीं मिलेगी उसमें Congress को हराने में।
जी।
और दूसरी बात देखिएगा, अच्छा, लेकिन वो बाहर आने का दूसरा उनका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। आपने देखा जब बेल पे वो बाहर आए तो कितना डैमेज कर दिया। योगी जी को लेके, Yogi Adityanath को लेके जो उन्होंने बयान दिए, काफ़ी, अ, मजे हुए खिलाड़ी हैं Arvind Kejriwal.
हम्म।
और वो जब आएंगे और जब देख रहे हैं पूरा विपक्ष अब एकजुट होकर सरकार पे हमले की तैयारी कर रहा है, तो आप नहीं चाहेंगे कि Arvind Kejriwal टाइप के नेता फिर बाहर आए और उन सबों के साथ मिलकर विपक्ष आपको घेरने की कोशिश करे।
इनका अगला सवाल था कि क्या आपको लगता है कि कांग्रेस बहुत जल्दी जश्न मना रही है और अगर वह हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड और दिल्ली में आगामी विधानसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करने में विफल रहती है तो वो वापस स्क्वायर वन आ जाएगी और एक बार फिर राहुल गांधी के नेतृत्व पर सवाल उठाए जाएंगे?
देखिए, अब जश्न, उनको जश्न करने से तो आपको गुरेज नहीं हो सकता, because उनको लगता है कि अब उनका जश्न इसलिए नहीं है कि उन्होंने काफ़ी अच्छा किया है।
हम्म।
मैं एक्चुअली पॉलिटिकली करेक्ट कॉलम में लास्ट टाइम जो मैंने लिखा है, मेरा वही आर्गूमेंट था कि कांग्रेस को इस बात का जश्न नहीं करना चाहिए कि पीएम मोदी हार गए हैं, मतलब उनको मेजॉरिटी नहीं मिला उनकी पार्टी को, तो उनको अब जश्न का माहौल कांग्रेस में इसलिए है कि भाई मोदी इतने बड़े वोट कैचर नहीं रहे।
हम्म। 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 हम्म।
अभी तक उनके दिमाग में एक जो ये था कि अरे जब तक मोदी है हम जीत ही नहीं सकते, BJP पावर से जाएगी ही नहीं। इन्होंने इस इलेक्शन में देखा कि नहीं, मोदी भी अब उनका भी पॉपुलैरिटी का ग्राफ धीरे धीरे नीचे जा रहा है। तो एक वो एक पूरा एक दिमाग इनका हुआ कि अब फाइनली मोदी जी का एक जो इनका ये था कि आप खौफ कह सकते हैं, नरेंद्र मोदी जब तक है तब तक जो है BJP नहीं जाएगी सत्ता से, वो खौफ एटलीस्ट निकल गया।
हम्म।
अब उनको लगता है कि अब वो फाइटिंग पोजीशन में है और मोदी का ग्राफ नीचे जा रहा है।
हम्म।
तो जश्न का माहौल वो इसलिए ज़्यादा है, इसलिए नहीं कि कांग्रेस ने निन्यानवे सीट जीत ली और एक और सपोर्ट मिल गया तो सौ हो गए, मतलब इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो महाराष्ट्र के थे।
जी, जी।
तो ये जश्न है कि हमने बहुत अच्छा किया, जश्न इसलिए है क्योंकि उन्होंने उतना अच्छा नहीं किया जितना वो सोच रहे थे।
हम्म, हम्म।
कितना इसका खराब होगा अब वही है, मेरा आर्ग्यूमेंट तर्क यही रहा है कि कांग्रेस को जश्न मनानी चाहिए, लेकिन इसलिए नहीं कि पीएम मोदी का पॉपुलैरिटी नीचे जा रहा है, इसलिए क्योंकि बहुत सारे नए नए बहुत पॉजिटिव फैक्टर्स आए हैं उसमें। अब ऐसे ऐसे नेता चुन के हैं, अब जैसे देखिए असम में जोरहट से जैसे गौरव गोगोई जीत के आए, वहाँ हेमंता शर्मा जो चीफ मिनिस्टर हैं वो और उनकी पूरी कैबिनेट, इनको हराने के लिए उन्होंने पूरी जीत जान लगा दी, करीब पंद्रह बीस दिन तक कैंप करते रहे वहाँ पे, और फिर भी गौरव गोगोई जीत के आ गया।
हम्म। हम्म।
ये अब फिर से पार्टी जो एकदम नीचे ही नीचे जा रही थी असम में, इस तरह की जीत से आपको वहां से फायदा मिलेगा, पार्टी को बूस्ट मिलेगा। गौरव गोगोई का एक कैंडिडेट बनेगा, अच्छा इसने हेमंता शर्मा को ही हरा दिया एक तरह से।
हम्म।
हेमंत शर्मा कैंडिडेट नहीं थे, लेकिन जितना वो, वो पीछे पड़े थे, पूरी सरकार थी इनको हराने में, फिर भी जीत गए, तो उससे पार्टी का एक बहुत बूस्ट मिलता है। आप देखिए चंडीगढ़ में जैसे मनीष तिवारी जीत गए, रोहतक में दीपेंद्र हुड्डा, मतलब बहुत टफ फाइट से आपको गुजरात में पहली बार गेनीबेन वो जो जीती हैं, अब गुजरात में तो कांग्रेस थी ही नहीं कभी, कांग्रेस उनको फंड तक नहीं दे पाई लड़ने के लिए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
उन्होंने फिर क्राउड फंडिंग किया, लोगों को कहा कि हमें सबसे कहते थे कि एक सौ ग्यारह रुपये अब दो हमको लड़ाने के लिए, सिटिंग एमएलए थे, लोगों ने फंड दिया और फिर भी उन्होंने जीत लिया।
हम्म।
तो आपके दस साल के बाद, दो इलेक्शन के बाद, तीसरे इलेक्शन में आपको कोई एक सीट लोकसभा की मिली है गुजरात में, तो ये भी एक बड़ा इनकरेजिंग चीज़ है। महाराष्ट्र में देखिए बहुत सारे नए नए नेता आए हैं। अब हम जो कर इंडिपेंडेंट की बात कर रहे थे, अब कांग्रेस छोड़ के गए थे, उद्धव ठाकरे की ने उनको कांग्रेस को सीट देने से मना कर दिए थे।
वो इंडिपेंडेंट लड़ गए, जीत गए, बेसिकली Congress के नेता है। आप वहाँ देखिए वर्षा गायकवाड़ है बॉम्बे में, वो पूनम महाजन की सीट पे उस पर जाके, पूनम महाजन को BJP ने टिकट नहीं दिया था, उन्हें निकम को जाके दिया, लेकिन वहाँ से जाके वर्षा जाके वहाँ से जीत गए।
हम्म।
आप सुशील कुमार शिंदे के बेटी को देखें तो ऐसे बहुत ही यंग नए कैंडिडेट चारों तरफ हैं, कई हैं।
जी।
तो ये सब एनकरेजिंग साइन है। हम असम की बात कर रहे थे, सोचिए वहाँ जो Congress के कैंडिडेट जीते हैं वो 10 लाख से ज़्यादा वोटों से उन्होंने बदरुद्दीन अजमल को हराया है। तो आपके माइनॉरिटी वोट वोटर्स जो है सो अजमल को छोड़ के आपकी तरफ आ रहे हैं। तो बहुत सारे पॉजिटिव साइंस Congress के लिए है चारों तरफ से।
जी।
आप तेलंगाना में देखिए, रेवंत रेड्डी पे आपने पूरा भरोसा किया, सीट दे दी आठ आठ, मतलब BJP की सीट ठीक है, BJP की सीट बढ़ी, लेकिन आठ आठ दोनों Congress और BJP की सीट आई है वहाँ पे। तो वहाँ भी उन्होंने जो भरोसा आपने जताया वो उस पर वो खड़े उतरे। अब कर्नाटक में आशा के अनुरूप नहीं हुआ होगा उतना, आप अगर सोच रहे थे कि बारह चौदह आ जाए, लेकिन फिर भी नौ आप ले गए वहाँ पे, जहाँ करीब करीब लोग सोच रहे थे BJP फिर से स्वीप ना कर ले। तो बहुत पॉजिटिव चीज़ें हैं जिसमें कि Congress बिल्ड कर सकती है। तो जश्न जो है Congress को इस बात का करना चाहिए कि अब मुझे बिल्ड करने के लिए हमारी पार्टी को कुछ एक नया एक आया है कि उसमें पॉजिटिव साइंस दिख रहे हैं, इसलिए नहीं कि पीएम मोदी जो है जो थोड़ा सा पीछे उस पर हटे हैं, पॉपुलैरिटी नीचे जा रही है।
जी। हम्म। हम्म।
जहां तक ये पूछ रहे हैं कि महाराष्ट्र, झारखंड, हरियाणा इलेक्शन में क्या होगा, अगर पता नहीं, अभी तो जैसा लग रहा है उसमें लग रहा है Congress काफ़ी अच्छे पोजीशन में है, लेकिन अगर तीनों जगह इसने खराब किया तो बैक टू स्क्वायर वन हम नहीं कहेंगे, लेकिन झटका तो फिर Congress को ले गए।
हम्म।
जो अभी जो उनको मोमेंटम दिख रहा है कि हम फिर से वापस आ रहे हैं, उस मोमेंटम पे तो पूरा ब्लो पड़ेगा।
हम्म। जी। अगला सवाल हितुराज साहू का हमारे मेंबर है, बोल रहे agricultural minister के रूप में Shivraj Singh Chauhan की नई भूमिका के बारे में न्यूज़ मीडिया में बहुत चर्चा है कि वो किसानों और संबोधित संबंधित माफ़ कीजिएगा उद्योग के लिए कई सुधार ला सकते हैं। जैसा कि हमने पिछले दस सालों में देखा है, ज़्यादातर मंत्रालय पीएमओ से चल रहे हैं। मेरा सवाल ये है कि क्या आपको लगता है कि Shivraj Singh Chauhan Nitin Gadkari की तरह बदलाव ला सकेंगे?
देखिए, चर्चा इसलिए है उनको एग्रीकल्चर मिलने से क्योंकि उन्होंने मध्य प्रदेश में एक पूरा एक कृषि का पूरा एक चेंज ही कर दिया सिचुएशन।
हम्म। हम्म।
2002-3 में मध्य प्रदेश में कृषि का जो एक ग्रोथ रेट है, जो वृद्धि दर थी, वो करीब तीन प्रतिशत थे।
हम्म। अच्छा।
बीस इक्कीस तक आके कृषि का वृद्धि दर जो है करीब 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 उन्नीस परसेंट तक आ गया।
हम्म।
आप वहाँ देखिए जो उन्होंने चेंज किया, जैसे फूड ग्रेन प्रोडक्शन जो है वहाँ पे, अब 2011 में एक सौ उनचास लाख टन था, 2020-21 तक मतलब 10 साल बाद वो करीब तीन सौ उनचास लाख टन हो गया। फूड ग्रेन प्रोडक्शन इस तरह से बढ़ा।
हम्म हम्म।
मतलब हम लोगों ने पिछले नवंबर में वहाँ से स्टोरी की थी एक, जाके वहाँ के एग्रीकल्चर को देख, देखने के लिए, इतने इरिगेशन प्रोजेक्ट लाए तो नवंबर में उस समय करीब करीब चार सौ पिछहत्तर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स नए आ रहे थे, उस पर काम हो रहा था।
हम्म हम्म। हम्म।
तो एग्रीकल्चर में तो उन्होंने पूरा ट्रांसफॉर्म कर दिया मध्य प्रदेश का, ये सही है, सही बात है।
इसीलिए उनको है कि उन्होंने मध्य प्रदेश एग्रीकल्चर के लिए इतना किया तो शायद सेंट्रली भी कुछ करेंगे।
जी।
और दूसरी बात यह भी है कि पिछले दस साल में आपके जितने भी कृषि मंत्री रहे हैं भारत सरकार में, इन्होंने कहीं किसी ने कुछ किया नहीं है।
हम्म।
तो अब लगता है कि ये आए हैं, इन्होंने मध्य प्रदेश में किया तो शायद यहाँ भी ये कर पाए, क्योंकि उनको एग्रीकल्चर, उनके पास रूरल डेवलपमेंट भी है, लेकिन एग्रीकल्चर में जैसा उन्होंने मध्य प्रदेश में किया, अब देखेंगे शायद यहाँ भी कुछ इनिशिएटिव हो।
जी।
जहाँ तक पीएमओ के कंट्रोल की बात है, देखिए बहुत पुराने Shivraj Singh Chouhan बहुत पुराने नेता हैं, ऐसा नहीं कि उनको कोई पीएमओ से कंट्रोल कर लेगा।
हम्म। हम्म।
अब गडकरी जी का भी, उनको भी कंट्रोल क्यों नहीं कर पाए? मैं आपको जैसे किस्सा एक सुनाता हूँ। एक बार कभी जब गडकरी जब दो ढाई साल हुए होंगे तो एक बार उनके डिपार्टमेंट के एक सेक्रेटरी को, मतलब सीनियर ऑफिसर को मैं कहूँगा कि एक पीएमओ से फ़ोन आया कि भाई गडकरी जी हर एक वीकेंड पे जो है, हर एक शुक्रवार शनिवार को नागपुर चले जाते हैं, और उनको कहिए कि नहीं यहाँ काम इतना ज़्यादा है उनकी मिनिस्ट्री में तो नागपुर नहीं जाया करें।
जी। हम्म।
बात हुई थी नागपुर मतलब कि RSS हेडक्वार्टर है, वहाँ पे हर एक वीकेंड पे आप चले जाते हो।
जी। हम्म। हम्म।
तो पीएमओ से फ़ोन आया एक बड़े इनके मंत्रालय के बड़े अधिकारी का कि गडकरी जी को कहिए मत जाए। अब उस अधिकारी की हिम्मत तो हुई नहीं कहने की कौन रखे गडकरी को ये बात बोले।
हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने अपने से एक नीचे के ऑफिसर को कहा कि भाई तुम जाओ और मंत्री जी को बोलो कि ऐसे ऐसे वहाँ नहीं जाने को बोला गया वीकेंड पे। गडकरी जी ने सुना, मुस्कुराए, फिर बोला कि कहाँ से आया है मैसेज, किसने दिया है?
हम्म। हम्म।
अब अधिकारी बेचारा क्या बताए। तो फिर उन्होंने कहा अच्छा जिन्होंने भी आपको कहा है उनको बता दीजिए कि गडकरी तो हर एक सप्ताह जाएगा, because वहाँ का मैं एमपी हूँ, हजारों लोग मेरा वेट करता है वीकेंड पे, तो मैं तो जाऊँगा ही जाऊँगा, आपको जिसने भी कहा है बता दीजिएगा।
हम्म। हम्म।
तो गडकरी का वो कॉन्फिडेंस था, मतलब रहा है उनका।
जी, जी।
अब Shivraj Singh Chouhan ये बहुत बड़े नेता हैं, उनको अगर कोई कहे कि ये नहीं वो करो, और पीएम में कोई अधिकारी कहे कि नहीं ये पॉलिसी नहीं वो पॉलिसी लाओ, अगर पॉलिसी सजेशन आया तो I am sure कि शिवराज चौहान सोचेंगे करेंगे।
हम्म।
लेकिन उनको ये कहने का आप ये नहीं वो करो, वो नहीं वो करो, वो इतने वरिष्ठ नेता के साथ संभव नहीं है।
जी। अगला सवाल, इनका यूजर नेम है रिज जोन, हमारे मेंबर हैं, बोल रहे हैं अगर कोई अन्य फैक्टर्स नहीं हो तो RSS नरेंद्र मोदी के उत्तराधिकारी के रूप में किस नेता को पसंद करेगा, अमित शाह, योगी या कोई और?
देखिए इसको इसको देखने के लिए आप जाएं 2013 में, 2009 में जब हारे आडवाणी के नेतृत्व में BJP हारी, उसके बाद जिस तरह से मोदी जी को लाया गया, आडवाणी जी नहीं चाहते थे, कई और नेता भी नहीं चाह रहे थे, तो आडवाणी जी को हटा के मोदी जी को क्यों लाया गया उस समय?
हम्म। हम्म।
क्योंकि नीचे से वर्कर्स का पुश था, वर्कर्स का था कि अगर हमें कोई जिता सकता है तो ये नरेंद्र मोदी जिता सकता है, आडवाणी से हम नहीं जीत सकते हैं अब।
हम्म।
तो ऐसा पुश पड़ता है तो लीडरशिप भी कुछ कर नहीं पाएगी जब पूरे नीचे से वर्कर्स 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 का है आपको, जिसके कारण मोदी जी को एक्सेप्ट करना पड़ा।
हम्म।
बहुत बड़े बड़े दूसरे नेता भी, महत्वाकांक्षी नेता थे जिनको भी अपना भी क्यू में वो लगे हुए थे पीएम बनने का, लेकिन सब पीछे हट गए क्योंकि नीचे से इतना रहा कि कौन जीता सकता है पार्टी को।
हम्म।
सेम यही अभी बात है कि मेन बात ये होगी कि अब संघ के लिए हो या अगर चुनना भी हो तो कौन पार्टी को जिता सकता है अगले चुनाव में, या जब भी इनको उत्तराधिकारी देखना पड़ेगा, अमित शाह होंगे या योगी आदित्यनाथ होंगे।
जी। हम्म। जी।
उसमें अब जैसे संघ के स्वयंसेवक से लेके BJP के वर्कर्स से लेके नीचे एमएलएज हों, एमपीज हों। अब एमएलएज एमपीज कहते हैं कि मोदी जी के बाद जैसे एक केवल योगी जी दूसरे नेता हैं कि जिनके आने पे भीड़ अपने आप आ जाती है, बाकी योगी के अलावा मोदी के अलावा कोई भी BJP के नेता जाते हैं, हम लोग को बहुत मशक्कत करनी पड़ती है भीड़ जुटाने के लिए, जो अभी तक योगी की पॉपुलैरिटी है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और मैं बात कर रहा हूँ ये साउथ साउथ सदर्न एमपी जो है, साउथ इंडिया के एमपी जो है, वो भी ये बात करते हैं कि हमारे भी स्टेट में आते कर्नाटक हो, फिर भी योगी आदित्यनाथ आते और भीड़ आ जाती है।
हम्म। हम्म।
जो अभी तक ये स्थिति है कि योगी के कारण भीड़ आती है, योगी के कारण आपको एक्स्ट्रा वोट पड़ सकता है।
जी।
एमपीज को, एमएलएज को क्या चाहिए होता है कि भाई कोई हमें जिता दे, तो उसमें कौन जिता सकता है, अमित शाह या योगी आदित्यनाथ?
हम्म।
वो संघ हो या BJP, ये देखिए अगर इन्हीं दोनों में से अगर चुनना हो तो फिर देखिए इन दोनों में से कौन कर सकता है। हो सकता है कुछ और भी नेता दिमाग में हो संघ के, हमको पता नहीं है, मतलब बहुत सारे सीनियर लीडर हैं ऊपर पे जो कि प्राइम मिनिस्टर बनने लायक हैं, अब बहुत है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
अब राजनाथ सिंह कह लीजिए, शिवराज चौहान कह लीजिए, नितिन गडकरी कह लीजिए, बहुत सारे BJP में नेता हैं जो मोदी जी के बाद आके मतलब चेहरा बन सकते हैं पार्टी के।
हम्म।
लेकिन फिर आप उसमें अमित शाह और योगी आदित्यनाथ को घुसा लीजिए, फिर देखिए कि कौन जो है अपने स्टेट के बाहर जाके भी जिता सकता है,
जी, जी।
तो फिर पता चलेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर इसमें है कि संघ को क्या लगता है, एमएलए एमपीज को क्या लगता है, पार्टी वर्कर्स को क्या लगता है कि किसके नाम पे वोट मिलेगा, किसके नाम पे BJP जीतेगी।
जी। अ, देखिए, आपने योगी आदित्यनाथ की पॉपुलैरिटी की बात की, इनका यूज़र नेम है एमएम, ये पूछ रहे हैं कि आपको लगता है कि यूपी में BJP की हालिया हार भी सीएम योगी जी की घटती लोकप्रियता का इंडिकेटर है?
हम्म।
आप ग्राउंड से और विभिन्न नेताओं के साथ अपनी बातचीत से क्या सुनते हैं?
देखिए, जहाँ तक ग्राउंड का सवाल है, हमारे बहुत सारे कॉलीग्स गए हुए थे, मतलब यूपी में काफ़ी, आप भी काफ़ी घूमी हैं वहाँ पे चुनाव के समय में।
हम्म। हम्म। जी।
ग्राउंड में तो योगी का ऐसा कहीं भी नहीं दिखा कि कोई पॉपुलैरिटी घट रही है।
हम्म।
आप जहाँ हार के कारणों का देखें, अब देखिए उसका तो BJP देख रही है कि कैसे हार के कारण की विवेचना कैसे करें, लेकिन है कि कई तरह आपने अभी तक जो हुआ है एनालिसिस, उसके कई कारण नजर आया है। जैसे हुआ कि आपने गलत कैंडिडेट कई जगह दे दिया, दूसरी पार्टी के लोगों को लेके आ गए, फिर आपके वर्कर्स ने काम नहीं किया, एक वो हो गया।
हम्म।
कई बार जैसे RSS के स्वयंसेवक हैं, उन्होंने जैसे पहले RSS के स्वयंसेवक थे कि जैसे 2019 में देखिएगा या 2014 में देखिएगा, वो ऑलमोस्ट जैसे कॉल सेंटर बना लेते थे हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वॉर रूम बन जाता था और लगातार कोऑर्डिनेशन होता था।
हम्म।
जो कैंडिडेट है एमपी का, उससे कैंडिडेट का RSS के वॉर रूम से कोऑर्डिनेशन होता है कि आगे क्या करना है, किस चीज़ पे बोलना है, कहाँ से क्या फीडबैक आ रहा है।
हम्म।
RSS के स्वयंसेवक घर घर जाते थे, लिस्ट लिखे ये ये काम हुआ है, सरकार ने ये किया है, तो बड़ा एक्टिवली पार्टिसिपेट करते थे वो।
जी।
इस बार वो सारे बैठ गए, उसका असर पड़ा। फिर अपोजिशन ने जो एक Congress और समाजवादी पार्टी का जो एक दोनों का जो ये जुड़ाव हुआ, उसमें कई कास्ट जिसे कहते हैं जैसे चार, अब की बार चार सौ पार का भी असर पड़ा, लोगों को लगा कि संविधान चेंज हो रहा है, एक प्रोपेगेंडा चला जो कि चल गया अपोजिशन के फेवर में, तो उससे भी बहुत सारे लोग निकल गए।
हम्म।
फिर देखिए जैसे मायावती हैं, अब ऑलमोस्ट इरेलीवेंट हो गई हैं यूपी के चुनाव में, मतलब यूपी में वो पॉलिटिकली मतलब है बारह तेरह परसेंट वोट अभी मिल रहा है मिला है, लेकिन उतना ये इम्पैक्टफुल जो वोट देने जाता है उनको पता है कि ये इनको वोट दे के वोट खराब करना है, तो उनको जो वोट देते थे बहुत सारे लोग छिटक के इस बार वो उन्होंने BJP को नहीं देख के इन्होंने इंडिया अलायंस जो है अब अखिलेश या और मतलब एसपी और Congress को दिया।
हम्म। हम्म।
तो हार के कारणों को तो बहुत सारे कारण है हार में, इसमें योगी की घटती लोकप्रियता फैक्टर नहीं है, योगी का लोकप्रियता नहीं घट रहा है।
जी।
एटलीस्ट ग्राउंड से तो हम लोग यही फीडबैक है, योगी अभी भी उतना ही पॉपुलर है।
हम्म। हम्म, हम्म। डीके ने जो RSS के कार्यकर्ताओं की बात की, उस पे हमारी सहकर्मी Sanya Dhingra ने एक रिपोर्ट की थी, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, तो वो रिपोर्ट भी आप ज़रूर पढ़ें। चुनाव नतीजों के बाद Sachin Pilot का क्या हाल है? क्या पायलट गहलोत अब भी चल रहा है? क्या राहुल फाइनली पायलट और अन्य युवा नेताओं को उनकी जगह देंगे या उन्हें अन्य पार्टियों के हाथों खोते रहेंगे?
देखिए कई पार्ट है क्वेश्चन के। पहला जहाँ तक Sachin Pilot का कैसा रहा, आ, काफ़ी अच्छा रहा Sachin Pilot का परफॉर्मेंस।
हम्म। हम्म। हम्म।
राजस्थान में आठ सीधे Congress जीती है, आठ में करीब पांच कैंडिडेट Sachin Pilot के थे, तो उनके ज़्यादातर कैंडिडेट जीत गए।
हम्म।
बाकी जगह भी पूरा इंडिया अलायंस उसमें उसमें भी काफ़ी उन्होंने जाके प्रचार किया था। तो Sachin Pilot का जहाँ तक अपना ये दिखाना था पॉपुलैरिटी, तो वो तो उन्होंने सिद्ध कर दिया, तो उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा।
जी। हम्म।
दूसरा आप कह रहे हैं कि गहलोत और पायलट में कैसी चल रही है, अभी ऐसा कुछ आया नहीं है, कोई चुनाव ऐसा है नहीं।
हम्म।
और अशोक गहलोत भी अब समझते हैं कि अब इसके बाद अगले पाँच साल तक अब उन पर पार्टी नहीं उनके साथ जाएगी, अब हार गए हैं तो अगले पाँच साल में जो भी होगा, तो वो आप कह सकते हैं कि अब ट्रूस कह लीजिए या मजबूरी में कोई कहानी नहीं है झगड़ने या कुछ बचाने झगड़ने के लिए, तो अभी अभी ऐसा कुछ चल नहीं रहा उसमें।
जी। हम्म।
जहाँ तक है कि राहुल गांधी किसको प्रमोट करेंगे नहीं करेंगे, देखिए कई बहुत सारी यंग चेहरे हैं, अब हमें भी देखना, अभी हमने बात की कि बहुत पॉजिटिव चीज़ें आई है इस चुनाव से, अब राहुल गांधी कितना प्रमोट करते हैं इन लोगों को वो देखने की बात है।
जी। जी। अगला सवाल, इनका यूजर नेम गौतम सिंह है, बोल रहे हैं कि आपको लगता है कि आगामी विधानसभा चुनाव एनडीए सरकार के लिए डिसाइडिंग फैक्टर हो सकते हैं, क्योंकि BJP की हार उन्हें और कमजोर कर देगी और एलाइज को अपनी रणनीति पर पुनर्विचार करना पड़ सकता है या वो करने की कोशिश करेंगे। प्रशांत किशोर ने भी एक इंटरव्यू में यही आ, कहा था, यही विचार पेश किया था कि अगर BJP ये चुनाव हारती है तो संभव है कि ये सरकार पाँच साल तक नहीं चल पाएगी। क्या आप इससे सहमत हैं? क्या उनसे सहमत हैं?
पाँच साल तक शायद मैं सहमत हूँ, लेकिन मैं क्वेश्चन के पहले पार्ट में आता हूँ जब वो कहते हैं कि एनडीए सरकार गिर, मतलब वो जल्दी गिर सकती है।
जी। हम्म हम्म।
अब इसको दो तरह से मैं देखूंगा, एक आप एनडीए सरकार कह रहे हैं, एक प्रधानमंत्री मोदी कह रहे हैं।
हम्म।
एनडीए सरकार कब गिरेगी? देखिए बाकी एलाइज तो काफ़ी छोटे छोटे हैं, मतलब उनकी अपने आप में कहीं जाके उनमें ऐसा कुछ औकात नहीं है कि अकेले गिरा दे।
जी।
दो एलाइज हैं जो कि इंपॉर्टेंट होंगे उसमें, जेडीयू नीतीश कुमार और आपके चंद्रबाबू नायडू।
हम्म।
अब इन दोनों में आ, इनको गिराने में क्या फ़ायदा है? अगर मान लीजिए कि हार भी गई BJP महाराष्ट्र, झारखंड और हरियाणा, उसको जम्मू एंड कश्मीर भी है, खैर BJP का उसमें उतना भी ज़्यादा स्टेक नहीं है, आगे दिल्ली है आपके अगले साल जनवरी फरवरी में, हार भी गए तो चाहे तो ये लोग गिरा सकते हैं, लेकिन इनको क्या फ़ायदा होगा?
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार अगर गिरा के कहाँ जाएंगे अब, क्योंकि तेजस्वी यादव अब अगले साल चुनाव है बिहार में, तेजस्वी यादव स्ट्रांग होकर निकल रहे हैं, वो वो मुख्यमंत्री का चेहरा वो होंगे।
जी।
अब नीतीश कुमार ऐसा नहीं है कि वापस महागठबंधन में जाएंगे तो उनको मुख्यमंत्री कोई बनाने वाला है, जब मुख्यमंत्री बनाने वाला है नहीं तो वो जाके करेंगे क्या?
हम्म।
तो उनको वो पुल फैक्टर रहा नहीं नीतीश कुमार के लिए अब कि आप गिरा के कहाँ जाओगे।
जी।
चंद्रबाबू नायडू के लिए देखिए वो फाइनेंस आंध्रा के बहुत ख़राब है, बहुत उनको नया कैपिटल डेवलप करना है, पोलावरम प्रोजेक्ट और सब सब में सेंटर का उनको फंडिंग चाहिए, सेंटर का सपोर्ट चाहिए, वो स्पेशल पैकेज मानेंगे मांगेंगे आंध्रा के लिए, तो उसमें क्योंकि उनको बिल्ड करना है, रिबिल्ड करना है, नया नया कैपिटल डेवलप कर रहे हैं अमरावती का, उसमें बहुत सारे खर्च आएंगे, बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं।
हम्म।
और मैंने जहाँ स्टेट की वित्तीय स्थिति की बात की, बहुत बुरी वित्तीय स्थिति है वहाँ पे, तो सेंटर के सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। तो अगला दो तीन साल तक तो उनको कोई ज़रूरत है। देखिए अगर आप महागठबंधन में या इंडिया अलायंस में चंद्रबाबू नायडू जाने की भी कोशिश करें तो आप क्या होंगे, आप कईयों में एक होंगे, आपकी ऐसे नहीं चलिए, क्योंकि इंडिया अलायंस ऐसा भी नहीं है कि आपसे हो सकता है आप बहुत इंपॉर्टेंट हो इंडिया अलायंस के, लेकिन बहुत सारे पार्टनर्स हैं वहाँ पे, केवल आप ही के लिए कोई क्यों, क्यों करेगा।
हम्म। जी।
अभी BJP के लिए आप बहुत इंपॉर्टेंट हो, तो आपको BJP बहुत ज़्यादा या सरकार जो है या मोदी सरकार आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देगी दो तीन साल तक।
हम्म।
वो फ़ायदा आपको दूसरी जगह नहीं मिलेगा, क्योंकि पता नहीं दूसरा इंडिया अलायंस आए भी तो फिर कितना लंबा चले।
हम्म।
तो चंद्रबाबू नायडू का फ़ायदा दिखेगा BJP के साथ रहने में कम से कम सत्ताईस अट्ठाईस तक।
जी। हम्म।
मतलब हो सकता है कि चुनाव के एक साल पहले, डेढ़ साल पहले उनको लगे कि अच्छा ठीक है, हम BJP के साथ इतना लंबा जाने की क्या जरूरत है, एंटी इनकम्बेंसी भी होगी, डबल एंटी इनकम्बेंसी होगी, चलो इसको हम पुल आउट कर लेते हैं, और फिर माइनॉरिटी वोट्स भी हैं आंध्रा में, तो हो सकता है।
जी।
लेकिन वो होगा सत्ताईस अट्ठाईस में जाके, वो अभी वो नहीं सोचेंगे, अभी उनका फ़ायदा है एनडीए के साथ रहने में।
हम्म हम्म।
नीतीश कुमार की मैंने बात की ही, तो इसलिए इस चुनाव का असर नहीं पड़ेगा। लेकिन दूसरा पॉइंट है इसमें जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर ये हार गए महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड, तो ये जो प्रूफ अभी से जो ऑलरेडी बात चल रही है कि मोदी की, मोदी जी की लोकप्रियता घटती ही जा रही है।
ऑलरेडी सब देख रहे हैं कि भाई 240 पे आ गए आप, तो अभी से क्वेश्चन मार्क हो रहा है कि भाई 2029 तक चलेंगे नहीं चलेंगे।
हम्म।
अगर ये तीनों इतनी इंपॉर्टेंट स्टेट्स हार गए, उसके बाद फिर आपका दिल्ली हार गए आप, तो फिर हुआ कि भाई संघ भी सोचेगी, भाजपा में भी ऐसे ही हुआ कि यार इनकी लोकप्रियता जाती ही जा रही है, उनतीस तक तो हम कभी जीतने लगा कोई चांस ही नहीं बचेगा फिर।
हम्म, हम्म।
तो फिर हुआ कि फिर चेहरा हम चेंज करें, फिर कुछ कुछ नए नेताओं को लाके फिर से हम जो कि जिससे कि फिर हमारा ग्राफ ऊपर बढ़ना शुरू हो, तो वो फिर शुरू हो जाएगा अगले साल से।
जी।
फिर अगर ये हार गए ये सब चुनाव, तब फिर एक प्रश्न चिन्ह लगेगा कि नरेंद्र मोदी कब तक प्राइम मिनिस्टर रहेंगे या BJP उनको चेंज करना चाहेगी, वो क्वेश्चन शुरू हो जाएगा।
हम्म।
वैसे भी पचहत्तर के होने वाले हैं सितंबर 2025 में, तो वो फिर प्रश्न चिन्ह, वो तो ये चुनाव जो है, ये तीनों आप assembly की बात कर रहे हैं, जे के कह लीजिए, दिल्ली कह लीजिए, ये सारे चुनाव प्रधानमंत्री मोदी के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
हम्म। जी।
एनडीए सरकार से ज़्यादा ये चुनाव प्रधानमंत्री मोदी के लिए है।
हम्म। अगला सवाल विपिन गुप्ता है, का, का है, ये बोल रहे हैं हेलो डीके, आने वाले हरियाणा के विधानसभा इलेक्शन के बारे में आपका क्या ख्याल है? जेजेपी और आईएनएलडी को लोकसभा में बहुत कम वोट मिले, लेकिन विधानसभा में उनको जाट पॉलिटिक्स पर वोट मिल सकते हैं। क्या इससे BJP को फायदा हो सकता है, क्योंकि ओबीसी वोट बैंक काफ़ी हद तक अभी भी BJP के साथ ही है?
और देखिए ओबीसी का अब इस बार देखेंगे लोकसभा में आप ठीक से अगर एनालाइज करें तो ओबीसी का भी का, काफ़ी कट के जो है जो BJP के साथ, Congress के साथ गई है।
हम्म। हम्म।
वैसे ही पाँच सीट नहीं आया है, उसमें केवल जाट वोट से ही नहीं आया है पाँच सीट।
जी।
तो लेकिन जहाँ तक जेजेपी और आईएनएलडी की बात है, दोनों मिलाए करीब ढाई परसेंट वोट आए, two point six percent vote आए दोनों को मिला के।
हम्म।
जेजेपी के तौर zero point eight seven percent आए।
हम्म।
अब विधानसभा में इनका कुछ ज़्यादा चलेगा नहीं, क्योंकि देखिए अब एक भाजपा ने एक जाट वर्सेज एंटी नॉन जाट का एक पॉलिटिक्स खेला, उसमें जेजेपी जाके चलेगी भाजपा के साथ, जाट वोटर्स वैसे ही छिटक गए, आईएनएलडी उतनी बड़ी फैक्टर रही नहीं।
हम्म।
तो अब ये अगर जाट के इस जाति के हिसाब से देखेंगे तो वो कम्युनिटी कहेगी कि हमको किसी तरह से BJP से हटाना है, तो वो फिर Congress के पास में जाएगी, क्योंकि ये जेजेपी आईएनएलडी इतनी स्ट्रांग फोर्स रही नहीं है।
हम्म।
तो थोड़ा मोड़ा जाट वोट इनको मिलेगा, लेकिन अब वो इतने रेलिवेंट फैक्टर हरियाणा पॉलिटिक्स में नहीं होने जा रहे हैं, और Haryana politics mainly BJP versus Congress का हो गया है।
हम्म, हम्म। अगला सवाल अनुराग उपाध्याय का, हमारे मेंबर हैं, बोले सरकार कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की आवश्यकता के बिना पार्लियामेंट्री अप्रूवल से परिसीमन या डीलिमिटेशन कर सकती है। इसके अलावा परिसीमन करने के लिए 2026 के बाद सेंसस आयोजित करने की आवश्यकता है, लेकिन परिसीमन को अवॉइड करने या पुराने जनगणना या सेंसस डेटा का उपयोग करने के लिए सरकार को संवैधानिक संशोधन अमेंडमेंट की आवश्यकता होगी। क्या सरकार के लिए 2026 उनतीस के बीच सेंसस और परिसीमन दोनों कराना संभव है? और राजनीतिक मजबूरियों के बारे में क्या, जैसे जेडीयू परिसीमन का समर्थन करेगा लेकिन टीडीपी संभवतः नहीं करेगा, क्या इस एक्सरसाइज को डिले करने के लिए कोई और संशोधन या अमेंडमेंट होगा?
देखिए, परिसीमन अगर वैसे देखें तो BJP का 2029 के लिए ये मेन मुद्दा था कि उनका था कि अब परिसीमन होगी, सीट्स बढ़ेंगे और सीट जो प्रोजेक्शन होता है, जैसे अगर 2026 का क्या पॉपुलेशन का प्रोजेक्शन होगा, अगर उस हिसाब से परिसीमन करते तो करीब एट आठ सौ अड़तालीस, एट फोर्टी एट टाइप का जो है सो सीट बढ़ के लोकसभा में जाता, साउथ में काफ़ी कम हो जाता, नॉर्थ में काफ़ी बढ़ जाता, जिससे BJP को फ़ायदा हो सकता था और उनका ये बहुत मेजर एजेंडा था 2029 के लिए।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी। हम्म।
अब ये मुश्किल है क्योंकि देखिए इतने रीजनल पार्टीज हैं, कोई भी आपको अलाउ नहीं करेगी और आप तो एक सदर्न पार्टी टीडीपी आपके साथ है।
हम्म। जी।
तो अब दो तरीका है, एक तो था कि जो सीट बढ़ाएंगे आप पॉपुलेशन के हिसाब से, अब वो करना मुश्किल है बिकॉज पूरा साउथ खड़ा हो जाएगा आप पे और रीजनल पार्टीज पे अब डिपेंड कर रहे हो।
हम्म। हम्म।
अब केवल साउथ ही नहीं, और भी कई, मतलब हो सकता है नीतीश कुमार भी खड़े हो जाएं या बाकी आपकी पार्टी वाले खड़े हो जाएं, दूसरी छोटी छोटी पार्टियां, तो वो परिसीमन तो मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो अब मुश्किल है, मतलब बिना अभी जो लोकसभा बनी है, अठारहवीं लोकसभा बनेगी, उसमें तो संभव ही नहीं है।
हम्म, हम्म।
लेकिन अब कैसे क्या करेंगे परिसीमन के बारे में, अब दो तरीका है। एक तो बढ़ाने वाला, जैसे कहा सीट वो खत्म कर दिया आपने। दूसरा ऑप्शन हो सकता है कि जैसे पाँच सौ तैंतालीस या फाइव फोर्टी थ्री जो लोकसभा का स्ट्रेंथ है, आप उतना ही रखिए और उसमें पॉपुलेशन के हिसाब से आप देख लीजिए, उसको डिवाइड कीजिए।
हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन अगर उस हिसाब से भी मैं कुछ स्टडी देख रहा था, पॉपुलेशन प्रोजेक्शन 26 का लेके कुछ लोगों ने स्टडी किया है कि अगर वैसे भी करेंगे तो साउथ का फिर से नुकसान है।
हम्म। हम्म।
तो उसमें कुछ स्टडी जो दिखाएंगे आपको कि केरला का आठ सीट चला जाएगा, तमिलनाडु का आठ सीट चला जाएगा, तेलंगाना आंध्र प्रदेश का आठ सीट चला जाएगा, कर्नाटक का दो सीट चला जाएगा।
हम्म।
अगर पाँच सौ तैंतालीस भी रख के फिर भी अगर आप उसी में, अगर उसी में पॉपुलेशन को बांटेंगे फिर भी साउथ का नुकसान होता है, फिर वो आपको नहीं होने देंगे।
हम्म।
तो आगे क्या हो सकता है इसमें? ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। देखिए अगर BJP के राजनीतिक फायदे की तरफ से देखें तो ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता, लेकिन अगर अगर आप सही में जो एक स्पिरिट है परिसीमन के पीछे, अगर उस पर जाएंगे तो आप ये कर सकते हैं, जो कुछ एक्सपर्ट सजेस्ट करते हैं कि आप लोकसभा का छोड़ दो, आप आप असेंबलीज में जो है उस नए पॉपुलेशन को लेकर सारे असेंबलीज में इस तरह से परिसीमन करो कि, और वहाँ पे एमएलए जो आपके होंगे बढ़ाना है बढ़ाओ असेंबलीज में जाके, और फिर वो जो जनता को जो चाहिए, आप परिसीमन में क्या है कि आप अब किसी कॉन्स्टिट्यूंसी में आपके बीस लाख से ज़्यादा बोला पच्चीस लाख वोटर है, कहीं पे ग्यारह लाख है, जस्टिफाई नहीं कर सकते ना, एमपीज भी सबके लिए नहीं कर सकते।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
अब जैसे मैंने आपको बात की थी धुबड़ी की आसाम में, वहाँ तो जीते ही है, दस लाख से ज़्यादा वोट जीते ही हैं, आप समझ सकते हैं आप।
जी। हम्म। हम्म।
तो ऐसी जगह पे आप एमएलएज को असेंबलीज में आप पूरा करके परिसीमन करके उसको बड़ा कीजिए और वहाँ पे एमएलए जाके जो जनता का रिक्वायरमेंट है तब वो बेटर तरह से कर सकता है।
हम्म, हम्म।
एमपीज में कोशिश करेंगे तो अभी तो बहुत ही मुश्किल है जिस तरह का माहौल है।
जी, जी।
और एक दूसरी सरकार होती जिसका कि स्टेट से बाकी पार्टी से बन रहा होता तो शायद सब सब बैठ के हो सकता है सब एग्री कर जाते, सदर्न पार्टीज भी कर जाती है एग्री, सब एग्री कर जाते।
हम्म।
लेकिन मोदी सरकार के साथ प्रॉब्लम है कि इनका कहीं भी किसी पार्टी से बनता नहीं।
हम्म।
स्टेट्स में खास करके साउथ में थोड़ा सा काफ़ी उनकी इस पार्टी के बारे में अप्रीहेंशंस है, तो ये सही में भी उनको कन्विंस करने जाएंगे तो वो मानेंगे नहीं कि नहीं नहीं BJP का कोई बड़ा एजेंडा चल रहा है।
जी।
तो इसके साथ प्रॉब्लम है सरकार के साथ। तो परिसीमन में मुझे लगता नहीं कि बहुत कुछ होने वाला है।
जी। अगला सवाल आदित्य का है, हमारे मेंबर हैं, बोल रहे हैं आपके अनुसार राहुल गांधी द्वारा वायनाड सीट के बजाय रायबरेली सीट को अपने पास रखने के फैसले के पीछे क्या बैकग्राउंड है? क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि यूपी में एक सीट रखने से राज्य कांग्रेस को खुद को रिवैम्प करने में मदद मिलेगी? उसके बाद, अ, उनका एक और क्वेश्चन है, वो मैं इसके बाद लेती हूँ।
देखिए सीट का जहाँ आप कांग्रेस वालों से बात करेंगे तो वो आपको यही बताएंगे कि नहीं वहाँ पे रह के वो यूपी में कांग्रेस को बिल्ड करेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन पॉइंट है कि वो तो शुरू से अमेठी में भी थे तो एमपी ही रहे हैं लगातार, तो अगर पार्टी को बिल्ड करना होता तो आपको किसने रोका था?
हम्म।
तो ये कांग्रेस का होगा अपना एक तर्क, लेकिन वो मुझे उसमें नहीं लगता। दूसरा मुझे लगता है जैसे देखिए एक रायबरेली हो गया, जैसे उत्तराधिकार वाला जैसे मामला हो गया कि एक फैमिली का एक उत्तराधिकार वाला सीट है वो, तो उसमें अब राहुल गांधी जो वहाँ गए हैं, प्लस जो कांग्रेस कभी नहीं कहेगी, देखिए राहुल करीब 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 चार लाख वोट से जीते हैं, थोड़ा सा उससे कम, लेकिन करीब चार लाख वोट से जीते हैं, तो काफ़ी मैसिव उनकी विक्ट्री है।
जी, जी।
लेकिन फिर भी अगर दोबारा यहाँ पे इलेक्शन हो तो फिर पता नहीं फिर BJP क्या फिर नया समीकरण बने या पूरा फिर आपके पीछे BJP पड़ जाए, तो थोड़ा सा फिर भी डिफिकल्ट सीट हो जाएगा compare to Wayanad.
हम्म। Hmm.
Wayanad Muslim majority seat है, वो जैसे किक वॉक टाइप का है मतलब प्रियंका गांधी के लिए, तो वहाँ कोई ऐसा कुछ कंटेस्ट आप वहाँ देखेंगे नहीं।
जी, जी।
तो बेटर है कि आप वायनाड से लड़ लीजिए, बड़ा सेफ सीट है, रायबरेली में क्यों कॉम्प्लिकेट करना, तो एक वो कर सकते हैं। दूसरा जो है कि रायबरेली अब ठीक है, अब एक फैमिली उत्तराधिकारी के रूप में राहुल ने जाकर उस सीट को जैसे ले लिया है कि हम यहीं से लड़ेंगे।
हम्म। देखिए अगला सवाल ईश्वर शंकर का है, हमारे मेंबर हैं, बोल रहे हैं मीडिया द्वारा उड़ीसा को गलत ढंग से पढ़े जाने का क्या कारण है? आपकी रिपोर्टों और अन्य सभी रिपोर्टों में बीजेडी स्ट्रॉन्ग फेवरेट लग रहा था, क्या ये फैक्ट महत्वपूर्ण था कि भाजपा ने पांड्यन के बाहरी होने का को मुद्दा बनाया? अगर ऐसा है तो बहुत दुखद है। मैं स्थानीय नेताओं और टैलेंट्स को बढ़ावा देने के पक्ष में हूँ, लेकिन जो इंसान वास्तव में लोगों की सेवा के लिए खुद को समर्पित कर सकता है वो राजनीति में एक रेयर कमोडिटी है। मुझे उम्मीद है कि वे टीएन वापस जा सकते हैं और वहां जाके सर्व या सेवा कर सकते हैं।
देखिए पहले तो मीडिया के बारे में कह लें, जो कि हम लोग हैं, अब हमसे पूछे हम लोग गलत गए, हाँ गलत गए हम इस बार, इस बार क्या काफ़ी बार जाते हैं, लेकिन मीडिया की ये देखिए, ये कहना है कि कोई भी मीडिया वाला कोई जाए आके कह दे कि वो जीत रहा है वो हार रहा है, वो या तो ब्लफ कर रहा है या झूठ बोल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि कोई भी मीडिया वाले जाएगी, देखिए अगर आपका वेव रहता है मोदी वेव, तो आप जैसे ट्रैवल करने जाते हैं, यूपी जाते हैं, उड़ीसा जाते हैं, मतलब जहाँ भी जाते हैं, सब लोग बात करते दिखते थे 2014-19 में, मोदी लाओ मोदी लाओ। आप यंग लोगों से बात कीजिए, बूढ़े लोगों से बात कीजिए, तो अगर आप 10 लोगों से बात करते हैं उसमें 8 लोग कहते हुए मिल रहे हैं मोदी लाओ मोदी लाओ, तब मीडिया को जैसे हम लोगों को पता चल जाता है कि नहीं नहीं वेव एक चल रहा है, ये जीतने वाला है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आप 10 लोगों से बात करें और उसमें से 4 या 6 कह दे कि आ, मोदी को ला रहे हैं, उसमें 2 4 या 5 कह दे कि हम राहुल को ला रहे हैं, या 2-3 किसी और का नाम ले ले, तो जब इस तरह का जो होता है कि जब जिस बहुत ही क्लैरिटी पूरी नहीं होती है, तो उसमें किसी भी मीडिया के लिए ये कहना कि यहाँ ये पार्टी जीत रही है इस स्टेट में, ये मुश्किल है।
हम्म। जी। हम्म।
देखिए अब हम ही लोग फील्ड में जाएंगे तो कितनी जगह जाएंगे, आप जाके 20 लोगों से मिलेंगे, 50 लोगों से बात करेंगे, 100 लोगों से बात करेंगे, लेकिन जहाँ करोड़ों वोटर्स हैं, आप 100 लोगों से बात करके कैसे डिसाइड करेंगे कौन जीत रहा है कौन हार रहा है।
हम्म।
तो अगर वही जैसे मैंने कहा कि अगर जो वेव चल रहा है तब आपको पता चल जाएगा, अगर वेव नहीं है तो मुश्किल होता है।
जी।
जहां तक उड़ीसा का सवाल है, हाँ मैं भी, हालांकि मैंने 1-2 दिन ही बिताए तो इसलिए कॉन्फिडेंटली तो मैं क्या उस पर बोल सकता था, बट एक एक कॉन्फर्मेशन बायस भी मैंने पहले भी इसकी चर्चा की, कॉन्फर्मेशन बायस भी हो जाता है हम लोगों में।
हम्म।
जैसे लगता है कि अरे नवीन पटनायक को कौन हराएगा, आज तक नवीन पटनायक ने एक भी चुनाव नहीं हारा है, कौन हरा सकता है?
हम्म। जी।
हो सकता है कि नरेंद्र मोदी का वेव चल रहा हो तो नरेंद्र मोदी के नाम पे लोकसभा में अच्छा कर जाएंगे, लेकिन यहाँ तो असेंबली में कोई चेहरा ही नहीं है BJP का, नवीन पटनायक कोई कैसे हरा सकता है?
हम्म।
तो आप जब इस तरह का सोच रखने लगते हैं तो जब आप लोगों से बात भी करते हैं तो ऑलमोस्ट आप कंफर्म करने की कोशिश करते हैं कि भाई हमारा ये विश्वास है दूसरा वाला कुछ भी हिंट देगा तो आपको लगता है यही सही है।
जी।
ये कॉन्फर्मेशन बायस मीडिया में रहा है शुरू से, मीडिया में सब में होता है, जिसमें हम लोग स्ट्रगल करते हैं कि नहीं नहीं मतलब अपना जो भी ओपिनियन हो, आप सामने से क्या फीडबैक आ रहा है वो देखिए, तो उसका एक स्ट्रगल रहता है।
हम्म। हम्म।
कई बार आप गलत जाते हैं, कई बार सही जाते हैं। इस चुनाव की बात करें तो आप जब वोट शेयर देखिएगा बीजेडी का और BJP का, तो लोकसभा में आपको दिखेगा करीब 8% का अंतर है बीजेडी से। जैसे बीजेडी को अगर 37% है तो BJP को आपको 45% आ गया, जो आपको दिखाता है कि लोकसभा चुनाव में वो मोदी के नाम पे अच्छा, मोदी के नाम का काफी फर्क पड़ा, क्योंकि आप नरेंद्र मोदी को के लिए वोट कर रहे हैं, 8% का अंतर बहुत होता है।
हम्म।
लेकिन फिर अगर विधानसभा चुनाव का देखेंगे दोनों का वोट शेयर दोनों एक है करीब 40%, तो उसमें एक ऐसा नहीं था कि बीजेडी खत्म हो गई थी, मतलब वो भी बीजेडी फोर्स रही।
लेकिन ये है कि अगर बीजेडी का वोट शेयर जो है करीब साढ़े चार परसेंट नीचे आ गया, कांग्रेस का वोट शेयर तीन परसेंट नीचे आ गया, BJP का वोट शेयर साढ़े सात परसेंट ऊपर चला गया, चालीस परसेंट ही गया, तो पहले जो बत्तीस तैंतीस परसेंट था उससे चालीस परसेंट हो गया।
हम्म।
तो उससे BJP को, डी को बूस्ट मिला और BJP को, और बीजेडी नीचे आ गई साढ़े चार परसेंट।
जी।
तो एक उस तरह का फ्रैक्चर हुआ, तो उसमें फिर BJP को उसका काफ़ी काफ़ी फ़ायदा मिला। और कई चीज़ें देखेंगे, ये केवल आ, मैं वोट शेयर पे ज़्यादा कह रहा हूँ, लेकिन बात है कि क्या क्या काम किया। आपने कहा आउटसाइडर, ये सही है कि आउटसाइडर वाला मुद्दा बनाया गया पांड्यन को लेके कि पांड्यन आउटसाइडर हैं, उड़ीसा की अस्मिता का सवाल है, ये उत्तराधिकारी बनना चाहते हैं नवीन नवीन बाबू के।
हम्म। हम्म।
नवीन बाबू ने क्लैरिफाई भी किया कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन उसका इम्पैक्ट पड़ा नहीं, हो सकता है असर पड़ा हो। हालांकि अगर मुझसे पूछे तो मैं जब ग्राउंड में था, मैं एक दो दिन जो मैंने मैं गया था, एक बार तो पांड्यन के साथ भी भीड़ में जाके मैं काफ़ी भीड़ से बात की थी मैंने, मुझे लगा नहीं कि आउटसाइडर इतना बड़ा मुद्दा है।
हम्म।
लेकिन अब रिजल्ट देख के शायद हो सकता है कि मेरा असेसमेंट गलत हो, क्योंकि वहां पे मैं जितने लोगों से पूछ रहा था किसी को ऐसा नहीं था कि अरे वो तो नवीन बाबू का आदमी है, नवीन बाबू के लिए वोट कर रहे थे।
हम्म।
तो कितना इम्पैक्ट किया, अब मेरा वो नहीं था असेसमेंट, लेकिन हो सकता है किया हो। लेकिन उसमें अगर आप CSDS Lokniti का पोस्ट पोल सर्वे देखेंगे तो उसमें कई चीज़ें हैं। अब जैसे आप देखेंगे कि रूरल उड़ीसा में BJP को ज़्यादा वोट मिले, पिछले इलेक्शन में रूरल उड़ीसा में बीजेडी को ज़्यादा वोट मिला था, BJP को कम। इस बार उल्टा हो गया, अर्बन उड़ीसा में बीजेडी को ज़्यादा वोट मिला और रूरल उड़ीसा में BJP को ज़्यादा वोट मिला, जो कि CSDS Lokniti के सर्वे कहती है।
हम्म।
अब उसका असर वो कई कारण हो सकते हैं। जैसे इन्होंने जो मैनिफेस्टो जो दिया था बीजेडी ने, उसमें प्रॉमिस किया था कि पैडी जो है, धान जो है, उसका एमएसपी से, मतलब उसका खरीद जो होगी इकतीस सौ रुपये, thirty one hundred rupees per quintal होगी, जो कि जब अनाउंस किया था उस समय एमएसपी चल रहा था करीब बाईस सौ के आसपास, इक्कीस सौ तिरासी, इक्कीस सौ पिचासी टाइप का कुछ चल रहा था।
हम्म।
तो करीब चालीस परसेंट एक्स्ट्रा उसका धान की खरीद के लिए प्रॉमिस किया। तो ये जब प्रॉमिस किया, अब उड़ीसा, अब देखिए धान वहाँ उड़ीसा में काफ़ी कुछ होता है, वहाँ तीन चौथाई लोग जो है सो करीब कृषि में है और धान बड़ा मेन वहाँ का है।
हम्म।
उसमें आप कहें कि आपको जो मिलता है एमएसपी धान, उससे हम चालीस प्रतिशत ज़्यादा देंगे, एक बहुत बड़ा एक अट्रैक्शन है।
हम्म।
आ, फिर पचास हजार का कैश वाउचर हर एक लेडी को देने का प्रॉमिस किया BJP ने, फिफ्टी थाउजेंड का कैश वाउचर। तो आप देखेंगे जब उस, फिर मैं CSDS Lokniti के पोस्ट पोल सर्वे की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे उन महिलाओं में उनचालीस परसेंट महिलाओं ने बीजेडी को दिया और तैंतालीस परसेंट महिलाओं ने BJP को दिया। हो सकता है कैश वाउचर का भी कमाल हो।
हम्म।
फिर मुफ्त बिजली, बहुत सारे BJP के काफ़ी लुभावने वादे भी रहे हर एक सेक्शन के लिए। अब ट्राइबल जितने हैं लड़के पढ़ रहे हैं, पाँच हज़ार रुपया उनको मतलब जेब खर्च के लिए प्रॉमिस किया, तो इसका असर पड़ता है।
जी।
जैसे आपने सेंटर में देखा होगा कि मोदी जी इतने कॉन्फिडेंट हो गए, BJP इतनी कॉन्फिडेंट हो गई कि भाई कोई लुभावने वादे नहीं, जैसा चल रहा है चले, मोदी की गारंटी है कि आपको जो मिल रहा है वो सब कुछ मिलता रहेगा।
हम्म।
फिर जनता को लगता है, जनता, हमने पहले ही बात की, बड़ा ट्रांजैक्शनल होती है कि अच्छा अब तक तो मिल रहा है, अब आगे क्या मिलेगा।
जी।
तो उससे थोड़ा सा आप, आपके पार्टी के प्रोस्पेक्ट पे असर पड़ता है। वही आपके नवीन बाबू ने किया उड़ीसा में कि हम, हालांकि उन्होंने बीच में एक आध सौ यूनिट तक बिजली का मुफ्त करने की बात की, लेकिन ऐसा कोई उनका मैनिफेस्टो में लुभावना कुछ नहीं था, क्योंकि जब आपको लगता है आप आ ही रहे हो तो आप क्यों बेकार में बहुत ज़्यादा चीज़ें अनाउंस सब करो।
हम्म। जी जी।
लेकिन BJP ने वही सारा कुछ अनाउंस किया, इतना कुछ जाके, तो हो सकता है उसका भी असर पड़ा हो ग्राउंड पे। बहुत सारे फैक्टर्स हैं उसमें।
हम्म। हम्म, हम्म। चलिए, इसी बात पे हमारा आज का एपिसोड यहीं ख़त्म होता है। आ, आप सभी से धन्यवाद कहना चाहूँगी कि आप हमें हर एपिसोड के लिए इतने ढेर सारे सवाल भेजते हैं और समय निकाल के हमारा शो देखते हैं। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you.